हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं ये हल्दी कुमकुम का करंडा। आप इसे किसी भी फंक्शन में, शादी में, पूजा में कहीं भी कैरी कर सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। हमने यहाँ पे लिया है एक White Pearl, गोल्डन पर्ल, सुई और वायर, और हमने यहाँ पे लिए हैं दो कप्स जिनमें हम हल्दी कुमकुम रखेंगे, और हमने लिया है यहाँ सीज़र। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर कर बेल आइकॉन को प्रेस करना न भूलिए, जिससे आपको मेरे वीडियो के आने वाली नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। सो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैंने धागे में 20 गोल्डन मोती डालेंगे और इस तरह से हम एक नॉट बांधेंगे। ये हम नॉट एकदम टाइट बांधेंगे, इस तरह से नॉट बांधेंगे और जो एक्स्ट्रा वायर है हम उसे सीज़र की हेल्प से कट करेंगे इस तरह से। अब हम नेक्स्ट दो गोल्डन वायर में से सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से, जिससे हमारी जो नॉट है वो दिखे ना। अब हम चार White Pearl लेंगे और दो Golden Bead में से सुई को बाहर निकालेंगे, जिससे हमारा छः मोतियों का सर्कल रेडी हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट नीचे के दो Golden Bead में से वायर निकालेंगे। अब हम तीन वाइट मोती लेंगे और हम एक पहले का वाइट मोती और दो नीचे के गोल्डन मोती में से सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। ये हमारे दो सर्कल रेडी हो गए हैं। अब ऐसे ही हमें पूरा सर्कल कंप्लीट करना है। ये हमने सर्कल ऑलमोस्ट कंप्लीट किया है। अब लास्ट के लिए नीचे के दो गोल्डन और ऊपर दो White Pearl हैं। अब हमें सिर्फ दो White Pearl लेने हैं, जिससे हमारा छः मोतियों का राउंड कंप्लीट होगा। और हमें एक वाइट मोती, दो नीचे के गोल्डन मोती और एक वाइट मोती में से धागा बाहर निकालना है इस तरह से। अब थर्ड राउंड के लिए हमें दो कॉर्नर्स लगेंगे, जो हमारे छः छः के जो राउंड्स थे उनके दो कॉर्नर हम यूज़ करेंगे और हम एक वाइट, एक गोल्डन और एक वाइट मोती लेंगे और हम दो कॉर्नर्स में से सुई को बाहर निकालेंगे।
ये हमारा फर्स्ट राउंड रेडी हो गया है पांच मोतियों का। अब हम नेक्स्ट दो कॉर्नर्स मोती में से सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। अब हम एक वाइट और एक गोल्डन मोती लेंगे और लास्ट के एक मोती से होते हुए नीचे के दो मोतियों में से सुई को बाहर निकालेंगे। इस तरह से नीचे के दो मोतियों से हमने निकाला। अब नेक्स्ट दो मोतियों में से हम सुई को बाहर निकालेंगे और पूरा राउंड हम इस तरह से कंप्लीट करेंगे। ये हमारा थर्ड राउंड ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। अब लास्ट के लिए हमारे पास चार वाइट मोती है। अब हमें सिर्फ एक गोल्डन मोती लगेगा और अब हमें चारों वाइट मोतियों में से सुई को बाहर निकालना है। ऐसा करते हुए हमें सुई को बाहर की साइड लेकर आना है। अब हमें गोल्डन मोती में से सुई को बाहर निकालना है इस तरह से, और वायर को एकदम टाइट रखना है। अब इस तरह से हमारा एक कप बनेगा। अब लास्ट के राउंड के लिए हम दो गोल्डन मोती लेंगे नीचे के, और एक वाइट, एक गोल्डन और एक वाइट मोती लेंगे और दो गोल्डन मोती में से हम सुई को इस तरह से बाहर निकालेंगे। अब नेक्स्ट दो गोल्डन मोती में से सुई को बाहर निकालेंगे। अब हम एक वाइट और एक गोल्डन मोती लेंगे। सेम पैटर्न जो हमने लास्ट राउंड में किया था इस तरह से। अब लास्ट के एक मोती से होते हुए नीचे के दो गोल्डन मोती से हमें वायर को बाहर निकालना है। इस तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। ऐसे पूरा हमें राउंड कंप्लीट करना है। अब लास्ट के राउंड में हमें नीचे पांच गोल्डन मोती चाहिए। चार हमारे हो गए हैं। लास्ट के लिए हमें सिर्फ एक गोल्डन मोती लगेगा और एक वाइट और नीचे के दो गोल्डन मोती में से हमें सुई को बाहर निकालना है इस तरह से। अब हमें धागे को ऊपर की साइड लेके जाना है। ये हम धागा ऊपर की साइड लेकर आ गए हैं। ऐसे ही हमें दो बाउल्स बनाने हैं जिसमें हम सुई धागा रखेंगे।
अब हमें इसे जॉइन करना है। सो जॉइन करने के लिए आप कोई भी जो हमने छः मोतियों का राउंड बनाया था उसमें हमें एक मोती ऐड करना है बीच में, सेंटर में। सो, इसके लिए मैं वाइट मोती में से सुई को बाहर निकालूंगी इस तरह से, और एक वाइट मोती लूँगी और सामने के वाइट मोती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे, जिससे जो मोती है वो सेंटर में फिक्स बैठ जाएगा इस तरह से। अब मैं सुई को वापस ऊपर की साइड लेकर आऊँगी। इसमें हमारा चार चार के मोती डिवाइड होते हैं। एक सेंटर में मोती डालने से चार चार का जो सेट है वो हमारा रेडी होगा। अब मैं गोल्डन मोती में से सुई को बाहर निकालूंगी इस तरह से। ऐसे ही हमने जो एक मोती है वो दूसरे बाउल में भी हमने लगाया है। अब हम इसे ज्वाइन करेंगे। सो ज्वाइन करने के लिए हमने जो सेंटर में जो मोती लगाया है हम उसका यूज़ करेंगे। सो पहले हम फ्रंट का जो ऊपर की जो रो है वो ज्वाइन करेंगे, जिसके लिए मैंने एक मोती लिया है और एक दूसरे बॉल का गोल्डन मोती लगेगा। अब मैं एक वाइट मोती लूँगी और इस मोती से होते हुए मैं फर्स्ट राउंड कंप्लीट करूँगी। ये हमारा चार मोती का जो राउंड है वो इस तरह से रहेगा। ये हमारे चार मोती का सेट है। अब हमें इसी को कंटिन्यू करना है। अब हमें हमने जो सेंटर का मोती लिया था उसमें से हमें सुई को बाहर निकालना है इस तरह से। अब यहाँ पे भी हमें चार मोती का सेट करना है। ये तीन मोती ऑलरेडी है हमारे पास। हम एक वाइट मोती लेंगे और दूसरे सामने के मोती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे। अब हम ऊपर के मोती में से सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से, जिससे हमारा चार मोतियों का ये आप देख सकते हैं ये सेट बन गया है इस तरह से। अब हमें ये तीनों साइड इस तरह से चार मोती का सेट बनाना है। ये हमने इस साइड बनाया है, हमें अपोजिट साइड भी चार मोती का सेट बनाना है इस साइड और सेंटर में अपने आप बन जाएगा। सो ये मैंने तीनों साइड पे, सॉरी चारों साइड पे मैंने ये चार मोतियों का सेट बनाया है, जिससे जो मेरे करंडे हैं वो बहुत फिक्स बैठ गए हैं। सो अब हमें इसे पकड़ने के लिए ऊपर हैंडल बनाना है। सो हमें जो सेंटर में हमने जो चार मोती लिए हैं उसी को ऊपर लेके जाना है, जिसके लिए एक वाइट, एक गोल्डन और एक वाइट मोती लेंगे और इस वाइट मोती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। अब हम नेक्स्ट गोल्डन मोती में से सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। अब हमें सिर्फ एक वाइट मोती और एक गोल्डन मोती लेना है और नेक्स्ट वाइट मोती में से होते हुए नीचे के गोल्डन मोती में से हमें सुई को बाहर निकालना है इस तरह से। अब थर्ड राउंड के लिए नीचे के वाइट मोती में से हमें सुई को बाहर निकालना है। अब हमें फिर से एक वाइट मोती और एक गोल्डन मोती लेना है और वाइट मोती से होते हुए नीचे के वाइट मोती में से सुई को बाहर निकालना है। ऐसे हमें चार चार मोतियों का सेट बनाना है इस तरह से। अब हमें नेक्स्ट राउंड करना है। अब ऊपर हमारे तीन गोल्डन मोती आ गए हैं। अब लास्ट के राउंड के लिए हमें सिर्फ एक गोल्डन मोती लेना है। हमारे पास ऑलरेडी तीन मोती है, नीचे एक गोल्डन और साइड में दो वाइट मोती। सो एक हमें गोल्डन मोती लगेगा। हमें ये याद रखना है कि अगर हम चार का राउंड बना रहे हैं तो ऊपर भी चार मोती आने चाहिए। ये हमारा चार गोल्डन मोती ऊपर आ गए हैं।
अब हम सुई को ऊपर के साइड लेकर आएंगे और एक गोल्डन मोती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। अब देखिए आप कि चार गोल्डन मोती ऊपर आ गए हैं। अब हमें इसे जितना आप लंबा बनाना चाहें उतना बना सकते हैं। सो ये मैंने इतना बनाया है। अब नेक्स्ट मैं और आगे बढ़ाऊंगी। ये मेरा इतनी मैंने हाइट बढ़ाई है। अब मैं इसका हैंडल बनाऊंगी जिसमें हम इसे पकड़ेंगे। सो इसके लिए मैं चार वाइट मोती और तीन गोल्डन मोती अल्टरनेट इस तरह से डालूंगी और सामने वाले गोल्डन मोती में से सुई को बाहर निकालूंगी। सो ये इस तरह से हम धागे को टाइट करेंगे और ये पकड़ने के लिए हम एक हैंडल बनाएंगे। सो ये हमारा हैंडल बन गया है। अब हम धागे को फिनिश करेंगे। हम एक नॉट बांधेंगे। अच्छे से हम धागे को फिक्स करेंगे जिससे कहीं भी धागा लूज़ ना पड़े। हम एक दो मोती में से धागे को निकालेंगे, उसके बाद हम एक नॉट बांधेंगे जिससे हमारी जो नॉट है वो सिक्योर रहे। नॉट बांधने के बाद में भी हमें एक दो मोतियों में से धागे को बाहर निकालना है जिससे जो हम नॉट बांधते हैं वो हमारी कहीं दिखे नहीं। सो, इस तरह से मैंने धागे को बाहर निकाला है। इस तरह से धागे को बाहर निकाल के हमने नॉट बांधी है। अब नेक्स्ट एक मोती में से हम सुई को बाहर निकालते हुए सीज़र से कट करेंगे। सो ये हमारा जो मोती का करंडा है वो पूरी तरह से फिनिश हो गया है। अब हम इन दो बाउल्स में जो हमारे प्लास्टिक के मैंने कप्स लिए थे वो डाल सकते हैं। आप इसे स्टिक भी कर सकते हैं या सिर्फ इसे रख भी सकते हैं ताकि जब आपका यूज़ हो तब आप उसमें डालें और जब आप उसका यूज़ ना हो तब आप वैसे के वैसे वो बाउल निकाल लें बाहर। सो, अगर आपको ये मेरी मोती का करंडा पसंद आया हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे लिख कर भेजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.